ये आमतौर पर जल्दी बीमारी के रूप में संदर्भित की जाने वाली चरम अभिव्यक्तियाँ हैं, जो चिंता की स्थिति है जो दिन में पर्याप्त समय की आवश्यकता को पूरा करने के लिए पर्याप्त समय नहीं होने की भावना के कारण होती है, जबकि हम में से अधिकांश शुक्र है, इसके लिए तैयार नहीं हैं जब चीज़ें हमारे रास्ते पर नहीं जाती हैं। तो हम में से कई लोगों को उन घटनाओं से निपटने में गंभीर समस्या होती है जो हमें निश्चित रूप से बाधित करती हैं, हमारे लक्ष्यों में हस्तक्षेप करती हैं। हम में से कुछ कॉलेज में इस आदत को उठाते हैं, उस टर्म पेपर को लिखने की प्रतीक्षा करते हैं अपने नियत दिन से एक दिन पहले। पूरी तरह से शांत हो जाना और उदास आँखों से कक्षा में जाना, बिस्तर पर घसीटना, लेकिन आत्मसंतुष्ट होना की एक और चुनौती सफलतापूर्वक मिल गई है। आपको मोशन सिकनेस है, उस तरह का नहीं, जो जब आप प्रतिक्रिया करते हैं तो बेचैनी का कारण बनता है एक जहाज़ का लुढ़कना, बल्कि गति और गति पर एक शारीरिक और मनोवैज्ञानिक निर्भरता जो एक वास्तविक लत के रूप में लगभग शक्तिशाली हो सकती है। लक्षणों में शामिल हैं घबराहट, अवसाद, थकान, भूख, बाध्यकारी व्यवहार, दोहराव वाली क्रियाएँ जो एक फिर से मुश्किल या यहाँ तक कि रोकना असंभव, अनिच्छा और यहाँ तक कि काम करने से रोकने में असमर्थता, काम करना बंद करने पर भी आराम करने में असमर्थता। ये अच्छा नहीं है, लेकिन यह घातक नहीं है। लेकिन उस तेज लेन में गाड़ी चलाते रहें जब तक कि यह जीवन का एक तरीका न बन जाए। और आप दौरे का जोखिम, उच्च रक्तचाप, हृदय रोग, माइग्रेन, अनिद्रा, पाचन समस्याएँ, स्ट्रोक, जीवन में भागदौड़ का तनाव प्रतिरक्षा प्रणाली को दबा देता है। टी लिम्फोसाइटों, श्वेत रक्त कोशिकाओं के प्राकृतिक गठन में बाधा उत्पन्न करता है और संक्रमण और कैंसर के लिए संवेदनशीलता में वृद्धि करता है। Eight reports the Saturday Evening Post के उन्नीस सौ उनसठ के अंक में एक लेख में अत्यधिक सम्मानित इतिहासकार और सामाजिक टिप्पणीकार आर्थर श्लेसिंगर जूनियर ने अमेरिकियों को अवकाश के एक नए युग की शुरुआत की चेतावनी दी। चेतावनी दी। ये पूर्वानुमान मुझे डेक्का रिकॉर्ड्स के कार्यकारी की याद दिलाते हैं जिन्होंने इंग्लैंड से गराज रॉक बैंड पर हस्ताक्षर करने का मौका ठुकरा दिया क्योंकि गिटार संगीत रास्ते में है। बैंड द बीटल्स था और उन्होंने तीन गिटार और ड्रम के एक सेट के साथ ठीक किया। लेकिन कुल मिलाकर हम में से अधिकांश ने कम के बजाय अधिक काम करने का फैसला किया और हम में से अधिक काम पर चले गए, ताकि उम्र के बजाय आराम से हमने चिंता का युग और दो आय वाले घर का आदर्श बनाया।
आप केवल अधिक समय, प्रयास और ऊर्जा के साथ अधिक काम कर सकते हैं, और उस समय, प्रयास और ऊर्जा को आपके जीवन के अन्य हिस्सों से आना होगा। बातचीत, नींद और खेल की तरह। हम बर्बाद समय की धारणा से घृणा करते हैं और बचत समय की बात करते हैं और गुणवत्ता समय व्यतीत करते हैं, जैसे कि कहावत है, समय पैसा था। यह कम से कम एक पैसा जैसी वस्तु, जो या तो जमा हो सकती है या बर्बाद हो सकती है। उदाहरण के लिए, आप लिख सकते हैं, मैं अपना समय बुद्धिमानी से खर्च करना सीखने की कोशिश कर रहा हूँ, या मैंने पाया है कि मैं एक टू do करके समय बचा सकता हूँ। हर सुबह काम से पहले सूची बनाएँ, या मैं रात के खाने के बाद समय बर्बाद करता हूँ। आगे बढ़ो और कुछ लिखने के लिए कुछ समय निकालो। ऊपर हमारे उदाहरणों में हमें मिलेगा, मैं अपना जीवन बुद्धिमानी से बिताना सीखने की कोशिश कर रहा हूँ। मैंने पाया है कि मैं एक टू do सूची बनाकर जीवन बचा सकता हूँ। मैं रात के खाने के बाद जीवन बर्बाद कर देता हूँ। ग्यारह इस छोटे से पार्लर की चाल की बात। सोलह स्वास्थ्य स्वास्थ्य और मानव सेवा विभाग ने पाया कि संयुक्त राज्य अमेरिका में श्रमिकों द्वारा सालाना काम करने की औसत संख्या पिछले कई दशकों में लगातार बढ़ी है और वर्तमान में जापान और अधिकांश पश्चिमी यूरोप से अधिक है। हैरानी की बात है। मैरीलैंड विश्वविद्यालय में अमेरिकियों के समय के उपयोग के प्रोजेक्ट के निदेशक डॉक्टर जॉन रॉबिन्सन और Penn State College of Health and Human Development में अवकाश अध्ययन के प्रोफेसर डॉक्टर जेफरी गोडबे द्वारा किए गए एक अध्ययन से संकेत मिलता है कि हमारा खाली समय भी बढ़ रहा है। हमारी नौकरियाँ तनाव पैदा करती हैं और शायद हमेशा होती रहेंगी। इसे करने के लिए समय की तुलना में अधिक करना है। भले ही हम लंबे समय तक काम कर रहे हों, हमारे पर्यवेक्षक तनावग्रस्त हैं और अपना तनाव कम करते हैं। उद्योगों का प्रवाह जारी है क्योंकि विलय और अधिग्रहण आम हैं, और स्थितियाँ अस्थिर हैं क्योंकि व्यवसाय बदलते बाजार की स्थितियों और विदेशी प्रतिस्पर्धा में वृद्धि के साथ समायोजित होते हैं। क्या हम अपना आधा खाली समय टेलीविज़न के सामने बिताते हैं क्योंकि हम कुछ और करने के बारे में सोचने के लिए बहुत थके हुए हैं और यहाँ तक कि अगर हम कर सकते हैं तो बहुत थक गए हैं कर दो। अभ्यास का यह हिस्सा बहुत रोशन करने वाला हो सकता है, क्योंकि आपके द्वारा यहाँ एकत्र की गई संख्या इस बात की पुष्टि कर सकती है कि आपका जीवन साथी आपको बिस्तर पर आने के लिए क्यों कह रहा है। हम सभी बुनियादी समय लेने वाली गतिविधियों की हमारी सूची में खाएँगे, लेकिन फिर से आप भोजन के समय को नियमित बैठने के भोजन में विभाजित करना चाहते हैं। पोषण पर खाने पीने की ड्राइव थ्रू छापे और चारा या स्नैकिंग या नोशिंग या जिसे आप इसे कहते हैं। किसी को भी आपका लॉग देखने की ज़रूरत नहीं है और आपके पास अपने जीने के तरीके के बारे में कुछ भी बदलने की शक्ति है और आप जो कुछ भी करते हैं उसे अपनाने का फैसला करने के लिए जनमत जीवन साथी को छोड़कर शापित हो। यदि अब आप पर कोई समायोजन आता है तो इसे चौथे कॉलम नया आदर्श या समय प्रबंधन लक्ष्य में नोट करें। वास्तविक वास्तविक नए आदर्श वीडियो गेमिंग का अनुमान लगाएँ सात, चार दशमलव दो प्रतिशत, तीन दशमलव पाँच, दो दशमलव एक प्रतिशत, बयालीस, पच्चीस प्रतिशत, दस दशमलव पाँच, छह दशमलव तीन प्रतिशत। फिर एक घोषणा के रूप में आप जो समायोजन करना चाहते हैं उसे लिखें। मैं दिन में डेढ़ घंटे से अधिक वीडियो गेम नहीं खेलूंगा या मैं औसतन दस से अधिक नहीं खेलूंगा और हर हफ्ते आधे घंटे का गेमिंग। बधाई हो, लेकिन आप और भी बहुत कुछ कर सकते हैं। यदि आप इच्छुक हैं तो अपने आप को बुद्धिमानी से और अच्छी तरह से समय बिताने में मदद करने के लिए चार्ट पर संख्याओं को संतुष्ट करने के लिए नहीं, बल्कि आनंद से भरे और साथ ही उत्पादक जीवन बनाने के लिए इस अभ्यास को पूरा करने में परिश्रम समय के उपयोग की व्यापक श्रेणियों की एक सटीक और ग्राफिक तस्वीर प्रदान करना चाहिए। एक अध्ययन जिसे आप सामान्य बनाने के लिए उपयोग कर सकते हैं, किन गतिविधियों पर अधिक ध्यान देने योग्य है और किन पर कम ध्यान देने योग्य है। इसके बारे में पुराने निर्णय। आपको अधिकांश रातों में लगभग आठ घंटे की नींद मिल रही है। काम के घंटों को खेलने के घंटों के साथ सामंजस्य स्थापित करना। परिवार और दोस्तों के लिए समय का एक सार्थक हिस्सा समर्पित करना। व्यायाम करने और खाने में समय बिताना स्वस्थ। सब कुछ सही कर रहा है, लेकिन आपके सभी प्रयासों के लिए आप जो करने के लिए निर्धारित किए गए हैं उसे पूरा नहीं कर रहे हैं। जिनके पास करने के लिए कम से कम है, वे आम तौर पर दुनिया में सबसे व्यस्त लोग होते हैं। सैमुअल रिचर्डसन, एक छः आठ नौ, एक सात छः एक। ब्रिटिश उपन्यासकार अधिकांश कार्यकर्ता मानते हैं कि अपने आकाओं के लिए व्यस्त दिखना महत्वपूर्ण है।
और बहुत से मालिक तब आराम महसूस करते हैं जब उनकी सीधी रिपोर्ट ऐसी दिखाई देती है जैसे वे कड़ी मेहनत कर रहे हों। तब बहुत से मामलों में व्यस्त उत्पादक के लिए एक अस्वीकार्य विकल्प है। कुछ पर्यवेक्षकों ने सुझाव दिया है कि व्यस्त कार्य उच्च प्रबंधन द्वारा एक निर्माण है जिसे आधुनिक व्यापार संगठन संरचना द्वारा मध्य प्रबंधकों पर कब्जा करने के लिए आवश्यक बनाया गया है। हालाँकि, यह उस आवृत्ति से प्रबलित प्रतीत होता है जिसके साथ बड़े निगम खर्चों को कम करने और सुधार करने के प्रयास में उनकी निचली पंक्ति उनके मध्य प्रबंधकों के एक महत्वपूर्ण खंड को बंद कर देती है और बिना किसी रुकावट के प्रतीत होता है। काम करना जारी रखती है। क्या व्यस्त कार्य ऊपरी प्रबंधन द्वारा पिरामिड संगठन संरचना को बनाए रखने में मदद करने के लिए बनाया गया एक परिचालन उपकरण है या द्वारा नियोजित एक उपकरण है अन्य अधिक महत्वपूर्ण कार्यों से बचने के लिए? यह उस समय के प्रत्यक्ष अनुपात में उत्पादकता को कम करता है। हम अपने सभी व्यस्त कार्यों को उनके आवंटित समय स्लॉट में फिट करने के प्रयास के तनाव और दबाव को महसूस करते हैं, लेकिन उपलब्धि की भावना नहीं रखते हैं। यह आवश्यक कर्तव्यों को पूरा करने के परिणामस्वरूप होगा। तो यह व्यस्त काम की तरह लग सकता है और आप इसे लड़ने में बहुत ऊर्जा और समय बर्बाद कर सकते हैं, लेकिन तथ्य यह है कि इसे पूरा करने की आवश्यकता है। हम व्यस्त कार्य करने के दोषी हैं यदि हमने उन कार्यों पर समय बर्बाद करके अधिक महत्वपूर्ण, लक्ष्य संबंधी और संभावित रूप से कठिन कार्य से बचने के लिए चुना है जो कोई फर्क नहीं पड़ता जब वे पूरे हो गए हैं। रिपोर्ट की उपस्थिति को पूर्ण करने में बहुत समय व्यतीत करना संभव है। फ़ॉन्ट का चयन करना, कलात्मक रूप से पृष्ठों को रखना, ग्राफिक्स का उपयोग करना, लेकिन अगर यह रिपोर्ट एक आंतरिक दस्तावेज है और पाठकों को केवल चिंतित होगा इसकी सामग्री के साथ, फिर पृष्ठ सौंदर्यीकरण का प्रयास व्यर्थ व्यस्त कार्य है। हालाँकि, कई मामलों में आप किसी कार्य के मूल्य का न्याय करते हैं, यह निर्धारित करते हैं कि इसमें कितना प्रयास करना है और 29 पूरा होने पर उचित पुरस्कार प्राप्त करें। यहाँ तक कि यदि वे कार्य जो वर्तमान में हमारे समय पर कब्जा कर रहे हैं, हमारी सबसे महत्वपूर्ण परियोजना के भीतर एक महत्वपूर्ण रास्ते पर नहीं है, तो हम खुद को संतुष्ट करने के लिए उन्हें जारी रखने के लिए पर्याप्त कारण ढूंढ सकते हैं।
इस मामले में कम से कम हमारी खामियों को पूरी तरह से समझने में असमर्थता है। लक्ष्य अनुवाद उन लक्ष्यों को कार्यों में और लक्ष्यों को पूरा करने के लिए तार्किक तरीके से उन कार्यों को प्राथमिकता दें। हम महत्वपूर्ण कार्य को पूरा करने के रास्ते पर खुद को अच्छी तरह से पा सकते हैं, केवल छोटी छोटी चिंताओं और तुच्छ कर्तव्यों से घात लगाकर, ताकि दिन के अंत में हम पिछले आठ घंटों की उन्मादी गतिविधि से थके हुए लेकिन असंतुष्ट महसूस करते हैं। अगर ऐसा होता तो इतनी सारी किताबें और पत्रिका लेख और कार्य दुकानें नहीं होती जो निराश लोगों की मदद करने के लिए डिज़ाइन की जाती हैं क्योंकि वे अपना समय प्रबंधित नहीं कर सकते हैं। हमारी कारें खुद को पार्क कर सकती हैं। हम 35 लोगों के लिए भुगतान कर सकते हैं जो हमारे लिए लाइन में खड़े हैं और एक अजीब शहर में निकटतम रेस्टरूम खोजने के लिए एक सेल फोन का उपयोग कर सकते हैं, जिससे हमारे जीवन के तरीके में सुधार हो सकता है। विशेषज्ञ से इन युक्तियों में से समय बचाने के तीन सौ पैंसठ तरीके के लेखक लुसी हेड्रिक हैं। यदि आपके पास पढ़ने, पत्र लेखन, खाना पकाने या व्यायाम करने का समय नहीं है, तो सुबह जल्दी उठें। यह एक पसंदीदा समय प्रबंधन समाधान प्रतीत होता है। आप में से कुछ को अपने कार्य स्थान पर सख्त आदेश लागू करने की आवश्यकता है। हर चीज और उसके स्थान पर हर चीज के लिए एक जगह, साफ सुथरी फाइलों के साथ एक साफ डेस्कटॉप, एक मंजिल जिस पर आप वास्तव में चल सकते हैं। एक घंटे का काम घर पर करें। पाँच मिनट से कम पढ़ें। अपने जीवन साथी से चार मिनट बात करें। तीन मिनट से कम व्यायाम करें और अपने बच्चे के साथ दो मिनट खेलें। डेविड एलर की getting things done, the art of stress free productivity हर कार्य को सीधे प्राथमिकता से कैप्चर करने और निपटने के लिए एक पूर्ण प्रणाली प्रदान करती है जिससे हम अव्यवस्था को खत्म कर सकते हैं और ध्यान केंद्रित कर सकते हैं। जब आप एक ही समय में और अधिक करने का प्रयास करते हैं तो वो सलाह देती है, आप जोखिम चलाते हैं अधिभार, एक घटना जिसे कंप्यूटर भाषा में थ्रैशिंग के रूप में जाना जाता है। जब कंप्यूटर को एक साथ बहुत सारे कमांड मिलते हैं और यह तय करने की कोशिश में फंस जाता है कि पहले क्या करना है। काम से पहले करने के लिए व्यायाम, सौ साइटअप, पचास पुशअप, पच्चीस स्क्वैट्स और स्टाफ मीटिंग के लिए सामग्री टीएच पढ़ें ई Wall Street Journal morning commute, सत्रह minute, morning answer fax, overnight mail, voice mail, email पर प्रेरक स्व सहायता सीडी सुने। सुबह आठ बजे से नौ बजे स्टाफ मीटिंग, नौ पूर्वाह्न साढ़े दस पूर्वाह्न।
व्यवस्थित करें त्रैमासिक रिपोर्ट के लिए शोध। साढ़े दस पूर्वाह्न पौने बारह पूर्वाह्न। ड्राइव टू लंच मीटिंग, पंद्रह मिनट। लंच मीटिंग, दोपहर डेढ़ बजे अपराह्न। दोपहर त्रैमासिक रिपोर्ट का मसौदा लिखें। पौने दो अपराह्न तीन बजे बजे। कार्यस्थल की अपेक्षाओं पर समिति से मिलें। दोपहर तीन से साढ़े चार बजे। दोपहर का आना जाना, अठारह मिनट। ड्राई क्लीनिंग उठाएँ। बस, काम पर जाने का प्रयास नहीं करने के लिए और आपको बिस्तर पर रहने के लिए दोषी महसूस करने की ज़रूरत नहीं है, जबकि बाकी दुनिया व्यापार कर रही है। मान लीजिए कि आप इतने बीमार हैं कि बिस्तर पर अपनी पीठ के बल सपाट रहना पड़ता है दो दिन, और आप तीसरे दिन स्नान वस्त्र और चप्पल में घर के चारों ओर मुश्किल से घूम सकते हैं। आपको वॉइस मेल पर 138 संदेश मिले हैं, उनमें से बासठ एक ही व्यक्ति से, 178 ईमेल, उनमें से बावन दो सीओ एक ही प्रश्न पर कई प्राप्तकर्ताओं द्वारा उत्तरों और उत्तरों के ढेर, और मेमो, फैक्स, मेल और अन्य अप्राकृतिक आपदाओं में एक डेस्क डूब गया। डोजर एस सैंडी के साथ शून्य माइनस शून्य टाई की पांचवीं पारी के शीर्ष पर टीले पर कॉफैक्स डेविस ने खेल को उड़ाने के लिए एक ही पारी में तीन त्रुटियाँ की, जिसमें सैंतालीस एक ही खेल में दो त्रुटियाँ शामिल थीं। कुछ आप पर लाभ उठा रहा हो सकता है। भगवान हमें शांति के साथ उन चीज़ों को स्वीकार करने की कृपा दें जिन्हें बदला नहीं जा सकता है। उन चीज़ों को बदलने का साहस दें जिन्हें बदला जाना चाहिए, और एक को दूसरे से अलग करने की बुद्धि। आपको इसे बदलने में सक्षम होना चाहिए। इससे पीछे हटना चाहिए। इसे अपने कान पर पलटें, इसमें जोड़ें, इसे ऊपर उठाएँ और इसे रिसाइकल बिन में टॉस करें, अगर यह वास्तव में मदद करने वाला है। इसे पहले न करें, क्योंकि यह वहाँ है, ध्यान देने की मांग कर रहा है, या क्योंकि यह अपेक्षाकृत आसान है, या क्योंकि आपको इसे पहले करने की आदत हो गई है। वास्तव में, बड़े लक्ष्य को पूरा करने के लिए उनचास चरणों में कौन से चरण शामिल हैं और उन्हें किस क्रम में पूरा किया जाना चाहिए, यह समझने के लिए एक बड़े कार्य को छोटे कार्यों में तोड़ना आवश्यक है। यदि आपका कोई कार्य उत्पाद विकास योजना लिख रहा है, उदाहरण के लिए, और आप जानते हैं कि यह कितना समय और प्रयास करेगा, तो योजना के कुछ हिस्सों को परिभाषित करने से यह और अधिक नियंत्रणीय हो जाएगा।
अर्ध गंभीर सावधानी का एक शब्द यहाँ, जो मर्फी के नियम के ग्लासर के कोरोलरी द्वारा सबसे अच्छी तरह से कहा गया है। यदि सात घंटों में से आप आप काम पर बिताते हैं, छह घंटे और पचपन मिनट आपकी मेज पर काम करते हैं, और बाकी समय आप अपने क्यूबिकल साथी के साथ बैल को फेंकते हैं। समय सूची को छोड़ने के लिए तैयार रहें। यदि आप केवल कहानी लिखते हैं, यह योजना बनाई गई है। लेखक और शिक्षक एलेन हुन्निकट अपने छात्रों से कहते हैं, आप उस कहानी को याद करते हैं जो सामने आई है, वही आपके जीवन की कहानी के लिए जाता है। विकासशील सूची की लत के खतरों के एक रमणीय चित्रण के लिए, जो निश्चित रूप से अब तक अपने स्वयं के बारह चरणीय कार्यक्रम और सहायता समूह होने चाहिए। ए लिस्ट पढ़ें। आर्थर लोबेल के रमणीय में से एक बच्चों के लिए मेढक और टॉड की कहानियाँ। इक्यावन अन्य वस्तुओं में कपड़े पहनना, नाश्ता खाना और मेढक के साथ टहलने जाना शामिल हैं। आपदा तब आती है जब हवा का एक झोंका टॉड के हाथ से कागज छीन लेता है और गरीब टॉड खुद को मार्गदर्शन करने के लिए सूची के बिना अभिनय करने में असमर्थ पाता है। यदि आप खुद को सूची बनाने और संशोधित करने में बहुत अधिक समय व्यतीत करते हुए पाते हैं, उदाहरण के लिए, या यदि आप एक बार पूरी हो जाने के बाद सूची का संदर्भ कभी न लें, तो हो सकता है कि टू do सूची आपके लिए न हो। जंप स्टार्ट प्रत्येक कार्य सेशन राइटर्स ब्लॉक को सबसे अधिक प्रेस मिलती है, लेकिन लोगों का सामना कार्यकारी के ब्लॉक और प्लम्बर के ब्लॉक से होता है और कंप्यूटर प्रोग्रामर का ब्लॉक भी भय और दर्द और इच्छा की साधारण पुरानी कमी के कारण अर्धविक्षिप्तता की स्थिति। एक फास्ट स्टार प्राप्त करने के आठ तरीके। एक सदी के अंत में मानसिक रूप से तैयार करें। चार्ल्स नाम का एक व्यक्ति हानल ने अवचेतन मन को एक परोपकारी अजनबी कहा है। यदि आप इन सवालों का जवाब नहीं दे सकते हैं, तो अपने आप को समय और प्रयास बचाएँ और सुनिश्चित करें कि आप बेहतर काम करेंगे। आपको आवश्यक जानकारी प्राप्त करने के लिए अभी कुछ क्षण निकालकर और आप जो हासिल करने की आशा करते हैं उस पर ध्यान केंद्रित करने के लिए। यदि आप अपने में अच्छे हैं काम शब्द के सर्वोत्तम अर्थों में एक पेशेवर, चाहे आपको भुगतान मिल रहा हो या नहीं, आपका मूड तैयार उत्पाद में उनसठ नहीं दिखता है। लेकिन जब एक क्वार्टरबैक एक अवरोधन फेंकता है, तो स्टेडियम में हर फुटबॉल प्रशंसक उसे देखता है। इसे करें और अधिक लोग रिप्ले देखेंगे या इसके बारे में पढ़ेंगे, और कोई रास्ता नहीं है कि वो गेंद को वापस खींच सके और खेल को खत्म कर सके।
फिर से करने के लिए कोई समय नहीं है। इसे पहली बार करने के लिए मुश्किल से पर्याप्त समय है। और जब हम एक चुनौती के माध्यम से अपने तरीके से काम करते हैं तो हम बॉस या ग्राहकों की नज़रें अपने ऊपर महसूस करते हैं। यह उन लोगों के लिए जितना मुश्किल लग सकता है, जिन्हें परिपूर्ण होना सिखाया गया था। हमें किसी बिंदु पर यह महसूस करना चाहिए कि हमारे सर्वोत्तम इरादे, योजना बनाना, और अगर काम पूरा नहीं होता है तो प्रयासों का कोई महत्व नहीं है। यदि आप एक ही बैठक में काम खत्म नहीं कर सकते हैं तो आप तब तक काम करते हैं जब तक आप थक नहीं जाते या जब तक आप एक रोड़ा में भागते हैं। तब तक आप अपने तरीके से काम नहीं कर सकते। यह कई सफल लेखकों द्वारा उपयोग की जाने वाली तकनीक है, जिन्हें शुरू होने में एक महत्वपूर्ण समस्या होगी यदि वे चालू के दौरान नहीं रुके होते। एक रोल इस नियम का एक अपवाद है और यह नियम या इसका अपवाद आप पर लागू होता है या नहीं, यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप किस प्रकार के व्यक्ति हैं और आप समस्याओं के माध्यम से कैसे काम करते हैं। मैं एक ऐसे व्यक्ति को जानता था जिसने दौड़ते समय अपनी सर्वश्रेष्ठ सोच रखी थी। वो एक कार्य से टूट जाता था जब वो एक रोड़ा मारता था, एक रन के लिए जाता था, और जब तक वो लौटता था तब तक उसे आमतौर पर एक समाधान मिल जाता था। डॉट। आप मिलने जुलने, मिलने से लेकर मिलने जुलने तक अपने विचारों को इकट्ठा करने के लिए समय के बिना चार्ज करते हैं। आपने अपने डेस्क पर इतनी बार दोपहर का भोजन किया है। आपका कीबोर्ड टुकड़ों से भरा हुआ है। बजने वाला फोन आपको उछलने पर मजबूर कर देता है। आप अपने हाथों को फेंकने और चिल्लाने से एक बुरा आश्चर्य महसूस करते हैं। एक लंबे समय से दोस्त आपको यह बताने के लिए कॉल करता है कि वो शहर आ रही है और आपको देखना पसंद करेगी, लेकिन आप बहाने बनाते हैं क्योंकि आपके पास समय नहीं बचा है। आपको कोई व्यायाम नहीं मिल रहा है, लेकिन आप थकावट महसूस करते हैं। आप अंत में बिस्तर पर रेंगते हैं और सो नहीं सकते। निजी तौर पर अपने पैर ऊपर और अपनी आंखें बंद करके निश्चित रूप से अच्छा होगा, लेकिन आप एक बैठक के बीच में पहिया के पीछे एक सांस ले सकते हैं कार या फोन पर। पहली बार कोशिश करने पर आप नासमझ महसूस कर सकते हैं, लेकिन एक बार जब आप तकनीक में महारत हासिल कर लेते हैं तो आप कुछ ही मिनटों के बाद तरोताजा होकर लौट आएंगे और आपको पता चल जाएगा कि आप वापस जा सकते हैं जल्द ही फिर से।
आपको इन ब्रेक को अपनी दिनचर्या में शामिल करना होगा और आपको शायद ब्रीफकेस में एक नोट के रूप में मॉनिटर पर पोस्ट it reminder के रूप में रिमाइंडर लगाने की भी आवश्यकता होगी। आपका कंप्यूटर कैलेंडर। एक अन्य अध्ययन में मार्लिन कंपनी द्वारा प्रायोजित और 2001 में हैरिस इंटरैक्टिव द्वारा संचालित अमेरिकन वर्कप्लेस सात सर्वेक्षण में दृष्टिकोण, एक तिहाई श्रमिकों ने कहा कि उनकी नौकरी उनके शारीरिक और भावनात्मक स्वास्थ्य को नुकसान पहुँचा रही है। बयालीस प्रतिशत ने कहा कि नौकरी का दबाव उनके व्यक्तिगत संबंधों में हस्तक्षेप कर रहा है। इस अध्ययन में 50 प्रतिशत श्रमिकों ने दावा किया कि उनके और उनके साथी श्रमिकों पर एक साल पहले की तुलना में अधिक काम का बोझ था, और लगभग उस प्रतिशत ने कहा कि उनके पास करने के लिए बहुत अधिक काम है और या बहुत अधिक अनुचित समय सीमा। एक संगठनात्मक योजना का उपयोग करके जो हमारे व्यक्तिगत और कार्य कार्यों को पकड़ती है, उन कार्यों के चरणों को परिभाषित करती है और हमारी प्राथमिकताओं को परिभाषित करती है, हम अपने जीवन का बेहतर नियंत्रण ले सकते हैं। बहत्तर वास्तविकता को पहचाने हम कई कार्यों का सामना करना पड़ता है, छोटे और महत्वहीन बाथरूम के दरवाजे पर टिका हुआ तेल लगाना से लेकर प्रमुख और परिणामी एक महत्वपूर्ण प्रस्तुति देना, पिताजी के लिए एक सेवानिवृत्ति घर ढूंढना। ये सभी कार्य हमारे ध्यान के लिए प्रतिस्पर्धा करते हैं और जबकि कुछ दूसरों की तुलना में अधिक महत्वपूर्ण हो सकते हैं, पिताजी के स्वास्थ्य और खुशी को शोर वाले दरवाजे पर प्राथमिकता देनी चाहिए। आखिरकार वे सभी पूर्ववत का हिस्सा हैं जो हमारे सचेत को भीड़ देते हैं और अचेतन दिमाग। इसका मतलब यह भी है कि हम एक गोल्फ खेल के दौरान आने वाली प्रस्तुति के बारे में सोच रहे हैं और स्टाफ मीटिंग के बीच में उस खराब टुकड़े को कैसे ठीक किया जाए। वास्तविकता का सामना करें कि हम हमारे समय पर कई आवश्यकताएं हैं, रुकावटें दी गई हैं, और जब तक आप एक समावेशी चरवाहे का देहाती जीवन नहीं जी रहे हैं, तब तक काम, परिवार, दोस्त और समुदाय असुविधाजनक समय पर अनियोजित तरीकों से हमारा ध्यान आकर्षित करना जारी रखेंगे। कैप्चर करें TASKS यह स्वीकार करने के बाद कि हमारे पास उन्हें करने के लिए समय की तुलना में शायद अधिक कार्य हैं और पुराने को खत्म करने का मौका मिलने से पहले नई मांगें उठेंगी।
हमें एक नियंत्रण तंत्र लागू करने की आवश्यकता है। हो सकता है कि आप सबसे अच्छे हों माता पिता और या पति या पत्नी दो पैरों पर, और उन अनुभवों को कार्य के रूप में लेबल करके और उन्हें कार्य सूची के अवैयक्तिक माध्यम पर शेड्यूल करके अपने प्रियजनों के साथ बिताए गए समय को सस्ता नहीं करना चाहते हैं। कार्यों के इस मास्टर सेट या सुपर टू डू सूची को एकत्रित करना, आप जो भी प्रारूप चुनते हैं, वो निस्संदेह एक बड़े प्रयास का प्रतिनिधित्व करेगा। लेकिन यह एक ऐसा कदम है जिसे आपको दोहराने की आवश्यकता नहीं हो सकती है यदि आप नीचे चर्चा किए गए शेड्यूल भाग को बनाए रखते हैं। दुर्भाग्य से, हालाँकि, क्लासिक टू डू सूची की समझ की अनुमति नहीं है कार्य। न ही यह किसी योजना को समायोजित करता है या स्वीकार करता है कि इसे पूरा करने के लिए कौन से संसाधन जैसे समय आवश्यक हैं। यदि आप नहीं जानते कि तेल कहाँ है, या यदि आपके पास कोई तेल नहीं है, या यदि कोई सफ़ेद है उस काज के नीचे कालीन और आप खराब रूप से गड़बड़ हैं, तो नौकरी में और कदम शामिल हैं और इसमें बहुत अधिक समय लगने वाला है। वास्तव में, यह केवल एक बड़े कार्य को छोटे कार्यों में तोड़कर ही यह समझना संभव है कि कौन से कदम शामिल हैं और उन्हें किस क्रम में पूरा किया जाना चाहिए। यदि आपका कोई कार्य लिखित है उदाहरण के लिए, एक रिपोर्ट के लिए, और आप उत्साहपूर्वक परियोजना से बच रहे हैं, यह जानते हुए कि इसमें कितना समय और मेहनत लगेगी, रिपोर्ट के कुछ हिस्सों को परिभाषित करने से इसे और अधिक नियंत्रित किया जा सकेगा। बड़े कार्यों को पूरा करने के लिए अधिक समय की आवश्यकता होगी, लेकिन ऐसा होता है ज़रूरी नहीं कि उन्हें प्राथमिकता मिलनी चाहिए। यह आपके प्राइम टाइम में शेड्यूल किया जाना चाहिए। छोटे कार्यों को जल्दी से पूरा किया जा सकता है और किया जाना चाहिए, लेकिन उन्हें बड़े कार्यों के समान नियमों का उपयोग करके प्राथमिकता दी जानी चाहिए। चित्र आठ दशमलव एक, स्टीफन कोवे द्वारा लोकप्रिय बनाया गया एक ग्रिड आपको प्रत्येक कार्य के बारे में दो प्रश्न पूछने के लिए मजबूर करने में सहायक हो सकता है। चित्र आठ दशमलव एक केन ब्लैंचर्ड ने अपनी पुस्तक the on time on target manager how a last minute manager conquer procrastination में इस ग्रिड की एक भिन्नता विकसित की, जिसे चित्र आठ दशमलव दो में दिखाया गया है। यदि आप एक से दस का उपयोग करते हैं तो आप अधिक सटीक हो सकते हैं, लेकिन यह छह या सात के बीच अंतर करने में अतिरिक्त प्रयास के लायक नहीं हो सकता है जब एक साधारण ए।
बी, सी या डी पर्याप्त होगा। आप यह भी पाएँगे कि जैसे ही आप किसी कार्य के महत्व को तौलते हैं, कुछ पुराने पत्रिका लेखों को फिर से पढ़ना, उदाहरण के लिए, आप उस कार्य को और अधिक व्यवहारिक में बदल देंगे। जैसे पुरानी पत्रिकाओं को त्यागें, अनुसूची इस बिंदु पर आपके कार्यों पर कब्जा कर लिया गया है, परिभाषित किया गया है और प्राथमिकता दी गई है। यह शेड्यूलिंग आपके और दूसरों के लिए एक प्रतिबद्धता है। यह दिखाते हुए कि आपके पास प्रत्येक कार्य के लिए एक योजना है और समय आवंटित किया गया है। G E T O R G A N is A D next. अपना ले उच्चतम प्राथमिकता वाले कार्य, जिन्हें आपने उद्देश्यपूर्ण रूप से निर्धारित किया है, वे सबसे महत्वपूर्ण हैं। अस और बी और प्रत्येक को शेड्यूल करें। शुरुआत और समाप्ति समय के साथ एक निश्चित स्लॉट असाइन करें। यदि आप शेड्यूलिंग के लिए प्रोजेक्ट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर पर भरोसा करते हैं जटिल परियोजनाओं के लिए, तो आपके व्यक्तिगत योजनाकार को कम से कम आपकी समय प्रतिबद्धताओं को प्रतिबिंबित करना चाहिए, भले ही विशेष कार्य निर्दिष्ट न हो। यदि आप अपने शेड्यूल पर दो घंटे के कार्य को एक घंटे के समय स्लॉट में रटना करने का प्रयास करते हैं, तो आप करेंगे इसे पूरा करने में सक्षम नहीं हैं और कार्य को जल्दी समाप्त कर देंगे, कोनों और गुणवत्ता को काट देंगे। आदर्श रूप से आप कम प्राथमिकता वाले कार्य की ज़िम्मेदारी किसी और को स्थानांतरित करने में सक्षम होंगे। यदि नहीं, तो नियत तारीख को उस समय तक ले जाएँ जिसे आप समायोजित कर सकते हैं, या अपनी भागीदारी को प्रबंधनीय स्तर तक कम कर सकते हैं। जैसा कि हमने पिछले अध्याय में अभ्यास से देखा है, आपको उन प्रश्नों के महत्व को निर्धारित करने की आवश्यकता है और अपने जीवन को नियंत्रण की स्थिति में रखें। हम यह सुझाव नहीं दे रहे हैं कि आप अपने दांतों को ब्रश करना चाहिए, या आपको किस टूथपेस्ट का उपयोग करना चाहिए, या आपको किस हाथ में टूथब्रश रखना चाहिए, या कौन सा सचेत विचार देना चाहिए। अपने मुँह के चतुर्थांश में आपको पहले ब्रश करना चाहिए। अपने सभी निर्णय रटकर कर रहे हैं। आप शायद अपने लिए सबसे अच्छा निर्णय नहीं ले रहे हैं। आपको सबसे महत्वपूर्ण जानकारी के बिना बचते हुए टेलीफोन का जवाब देने का निर्णय लेना पड़ सकता है, अर्थात दूसरे पर कौन है समाप्त करें। लेकिन चलिए आपको कॉल आईडी देकर इसे आसान बनाते हैं। चलो सुप यह कहें कि कॉल आपका महत्वपूर्ण अन्य है। इसके बाद एसओ के रूप में संदर्भित जिस पुरुष या महिला के साथ आप अपना जीवन पिचासी साझा करते हैं।
वो ग्रह के चेहरे पर आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति है। डॉट। आप काम पर हैं और आप बहुत व्यस्त हैं। कुछ महत्वपूर्ण के बीच में समय सीमा पर। और ठीक है, सच बताने के लिए आप चाहते हैं कि इससे पहले कि आप इसमें शामिल होने के लिए प्रतिबद्ध हों, आप जान सकते हैं कि बातचीत क्या होनी चाहिए। सही, लेकिन काल्पनिक मामले के जादू के माध्यम से मैं आपको ठीक वही बताने जा रहा हूँ जिसके बारे में आपका एसओ बात करना चाहता है और फिर आपको यह तय करने देता है कि उस फोन को उठाना है या नहीं। अपने चेहरे के बाईं ओर सभी भावनाओं को खो दिया है और उसे लगता है कि वो किसी भी मिनट बाहर निकल सकता है। किसी प्रियजन का स्वास्थ्य और सुरक्षा सतासी दांव पर है, या कम से कम ऐसा लगता है, और कोई रास्ता नहीं है, इस तरह के कुछ के साथ एक मौका लेगा। और स्थिति तत्काल कार्रवाई की मांग करती है। हम में से अधिकांश के लिए समस्या बी और सी श्रेणियों में होती है। महत्वपूर्ण लेकिन ज़रूरी नहीं, और तत्काल लेकिन महत्वपूर्ण नहीं, विशेष रूप से। आप अपना बहुत अधिक समय सीएस करने में व्यतीत कर रहे होंगे और बीएस पर पर्याप्त समय नहीं दे रहे होंगे। इसलिए यहाँ केवल यह बताना आवश्यक है कि जीवन तेजी से घटित होने वाली तात्कालिकताओं की एक श्रृंखला से भरा है, जो वास्तव में कोई फर्क नहीं पड़ता है लंबे समय में या अल्पावधि में भी उस मामले के लिए। लेकिन विभाग की बैठक हर किसी के समय की एक मोटी बर्बादी है, इसे चलाने वाले व्यक्ति सहित। 90 मिनट की घोषणाओं के माध्यम से आप अपने लिए पढ़ सकते थे या अनदेखा करने के लिए चुना गया। जब तक हम अपने निर्णय लेने पर सचेत नियंत्रण नहीं लेते हैं, तब तक हम अत्यावश्यक होने पर भी प्रतिक्रिया देंगे, भले ही वो अपेक्षाकृत महत्वहीन क्यों न हो, और महत्वपूर्ण से दूर रहें, जब तक कि उसमें तात्कालिकता की भावना न हो। यदि एक महत्वपूर्ण, अत्यावश्यक ग्रिड पर गतिविधियों को चार चतुर्भुजों में विभाजित करने का यह सब व्यवसाय बहुत काम जैसा लगता है। और यह है, अपने दैनिक जीवन पर नियंत्रण प्राप्त करने का एक आसान तरीका यहाँ है। बस जो आप कर रहे हैं उसे रोकें, लें एक सांस लें, और अपने आप से निम्नलिखित पूछें, क्या मैं यही चाहता हूँ या अभी करने की आवश्यकता है? बेशक, आप अपनी खुद की परिस्थितियों और जीवन के प्रति अपने दृष्टिकोण को फिट करने के लिए प्रश्न को संशोधित कर सकते हैं। ध्यान दें कि यह या नहीं और है।
ज़ाहिर है, एक कार्य जो आप वास्तव में करना चाहते हैं उससे एक लंबा रास्ता तय कर सकते हैं और अभी भी वो चीज़ हो सकती है जो आपको करने की आवश्यकता है। यह आपको आश्चर्यजनक लग सकता है, लेकिन यदि आप लगातार चाहते आवश्यकता प्रश्न का अभ्यास करते हैं तो आप वास्तव में आप उन चीज़ों को करते हुए पकड़ लेंगे जिन्हें आप किसी भी आधार पर उचित नहीं ठहरा सकते हैं, और आप अपनी आवश्यकताओं को बेहतर ढंग से पूरा करने के लिए गतिविधियों को स्थानांतरित कर पाएँगे। यह जानना कि समय वास्तव में समस्या नहीं है पूरी तस्वीर प्राप्त करने के लिए हमें एक को दोहराने की ज़रूरत है। यहाँ अधिक तत्व हमेशा समय की बात नहीं है। आप कभी भी ढूँढने में सक्षम क्यों नहीं होंगे समय को केवल प्रबंधन की आवश्यकता है, क्योंकि हमारे पास वो सब कुछ करने के लिए पर्याप्त समय नहीं है जो हम चाहते हैं करने के लिए। यदि आप सप्ताह में तीन बार व्यायाम करना चाहते हैं, यदि आपको कुछ लंबी दूरी के करियर और वित्तीय नियोजन की आवश्यकता है, यदि आप अपने रिश्ते को पोषित करने के लिए किसी अन्य इंसान की परवाह करते हैं, तो आप इन चीज़ों के लिए समय निर्धारित करेंगे। आमने सामने की बैठक हम में से अधिकांश के लिए सबसे बड़ा संभावित समय शोषक कॉल के रूप में आता है। एक को पता चलता है कि उसे अपने वर्तमान कार्य, टेलीफोन या स्टॉप को पूरा करने के लिए कुछ अंतिम मिनट की जानकारी की आवश्यकता है और सरल प्रश्न पूछता है, एक मिनट मिल गया? हम आमतौर पर इस सहयोगी के साथ सहानुभूति रख सकते हैं क्योंकि हम अक्सर इस व्यवहार के लिए भी दोषी होते हैं। आप इसका अनुसरण कर सकते हैं। साथ ही थोड़ा समय खरीद कर एक अचानक और प्रतीत होने वाली असंवेदनशील प्रतिक्रिया को नर्म कर सकते हैं। क्या मैं आपके बारे में वापस आ सकता हूँ? आधा घंटा? उद्धरण चिन्ह। या बात करने के लिए एक विशिष्ट समय निर्धारित करके। आप अभी भी नहीं जानते हैं कि बातचीत किस बारे में है या इसमें कितना समय लगेगा, और आप अभी भी नहीं जानते हैं कि क्या आप वास्तव में बातचीत करना चाहते हैं या करने की आवश्यकता है। बिल्कुल भी। सुनहरा नियम तीन छोटे शब्दों से जुड़ा है। यदि आप एक मिनट मिला के प्रभावी प्रतिक्रियाओं का अभ्यास करते हैं, काफी समय बाद आप अपने कुछ बार बार आने वालों को सही प्रश्न पूछने के लिए प्रशिक्षित करेंगे। एक ऐसा प्रश्न जो आपको उत्तर देने के लिए आवश्यक जानकारी प्रदान करेगा।
हम पसंद करते हैं, कम से कम कुछ समय के लिए, करने की क्षमता हमारे सहयोगियों के साथ आँख से संपर्क करें, उनके भावों और हाव भावों को आमने सामने, लाइव संदर्भ में देखने और उनका न्याय करने के लिए। यदि आप जिस रिपोर्ट पर दो सप्ताह से काम कर रहे हैं, उसे आज काम के अंत में परिचालित किया जाना चाहिए, तो आप वास्तव में एक नई परियोजना पर चर्चा करने में सत्तानवे तीन घंटे खर्च करने की विलासिता नहीं है जो वैसे भी आपकी ज़िम्मेदारी नहीं हो सकती है। उदाहरण के लिए, आपके विभाग की बैठकों में उपस्थिति की उम्मीद है, और जब आपका प्रबंधक आपको बैठक के लिए सूची में रखता है, आपके पास एक वास्तविक कारण होगा जिसे वह स्वीकार करेगा यदि आप छोड़ने की योजना बनाते हैं। अपनी बैठक के उत्पाद को अधिकतम करें क्योंकि बैठकें काम के माहौल का एक हिस्सा हैं, और आप जानते हैं कि कूटनीतिक रूप से उनसे कैसे बचें, जिसके परिणामस्वरूप जानकारी का शुद्ध नुकसान होता है मस्तिष्क की कोशिकाओं को मारना और या मारना। आप बचे हैं डब्ल्यू बैठकों की एक बहुतायत में भाग लेने की ज़िम्मेदारी के साथ। दृश्य एड्स पर समय बर्बाद न करें यदि वे दृश्य और नाटकीय नहीं हैं, यदि उन्हें पढ़ना या समझना कठिन है, या यदि लिखित हैंडआउट में जानकारी अधिक प्रभावी ढंग से प्रदान की जाती है। यदि कोई या अधिक कर्मचारी लगातार निष्क्रिय रहते हैं, यह उनकी गलती नहीं हो सकती है। वे या तो आपके विचार से अधिक कुशल हैं, या उनके पास उन्हें व्यस्त रखने के लिए पर्याप्त काम नहीं है। एक प्रबंधक के रूप में जिसका कार्य कंपनी की नीतियों को प्रख्यापित करना है, इन परिवर्तनों पर आपत्ति करना या उनका विरोध करना न केवल प्रयास की बर्बादी है, बल्कि एक टीम खिलाड़ी के रूप में आपकी छवि को नष्ट करने का एक निश्चित तरीका भी है। यदि आपके पास निर्णय लेने की प्रक्रिया में इनपुट है जिसके परिणामस्वरूप नए तरीकों को अपनाया जाता है, तो यह आपको एक कारक के रूप में समय के मुद्दे को उठाने के लिए उपयुक्त है। वादा किए गए पुरस्कारों को प्राप्त करने के लिए संगठन के उत्साह में अक्सर इसे अनदेखा कर दिया जाता है। अपने कर्मचारियों के लिए केवल तत्काल ज़रूरी अपने कर्मचारियों के लिए, अपने लिए आपको वास्तव में महत्वपूर्ण गतिविधियों के बीच अंतर करने की आवश्यकता है, जो केंद्रीय मिशन की सेवा करते हैं, और सामान जो वास्तव में बिना किसी योग्यता के तत्काल ध्यान देने की मांग करता है।
उन्हें बताएँ क्यों, मुझे ऐसा क्यों करना है? यदि किसी कर्मचारी का वो प्रश्न आपके अधिकार के लिए खतरा लगता है, यदि आप ऐसा प्रश्न सुनते ही रक्षात्मक हो जाते हैं, तो आपके कर्मचारी प्रश्नों को अपने तक ही रखना सीखेंगे। यदि आपका सहकर्मी संभावित ग्राहक के साथ फोन पर है, आप चाहते हैं कि कार्यकर्ता का पूरा ध्यान काम पर हो, न कि अगले प्रोजेक्ट या आखिरी प्रोजेक्ट या उस काम के बारे में जो नहीं हो रहा है। अपने कर्मचारियों से उन चीज़ों की एक सूची बनाने के लिए कहें जिन्हें वे कम से कम करना पसंद करते हैं और संभावना है कि मीटिंग में जाएँ, वहीं सप्ताहांत में घर ले जाएँ के साथ रैंक करेंगे। हम में से अधिकांश बैठकों से नफरत करते हैं और अच्छे कारण के साथ। आप समुदाय दिमाग वाले हैं, एक टीम खिलाड़ी हैं, खेल की भाषा में गो टू पर्सन। लेकिन हो सकता है कि आप अपने शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के लिए, अपने प्रियजनों की भलाई के लिए और प्रभावी और कुशल होने की आपकी क्षमता से अधिक कर रहे हों। के संपादक जॉन बेंसन राइट लिखते हैं, जब कोई आपको गैर लाभकारी बोर्ड में सेवा करने के लिए कहता है या किसी समिति की अध्यक्षता करने के लिए कहता है या एक बहुत ही योग्य कारण के लिए फंड रेजर में भाग लेने के लिए कहता है, तो नहीं कहना मुश्किल है। पियोरिया महिला। यदि इनमें से कोई भी प्रेरणा आप पर लागू होती है और आप इसे स्वीकार करने में सक्षम हैं, तो आप हाँ कह सकते हैं क्योंकि यह कुछ ज़रूरतों को पूरा करता है या अधिक कर्तव्यों को स्वीकार करने से समय के नुकसान से अधिक दर्दनाक डर को शांत करता है। यह एक विशेष रूप से कपटी रोग है, क्योंकि हानि इतनी धीरे धीरे होती है। पीड़ित अक्सर दृष्टि के धीरे धीरे सिकुड़ते क्षेत्र के लिए सूक्ष्म, अचेतन क्षतिपूर्ति करने में सक्षम होता है। बीमारी के बारे में तभी पता चलता है जब इसका इलाज करने में बहुत देर हो जाती है। अतिरिक्त जिम्मेदारियों के एक विशाल, भारी भार को अस्वीकार करना बहुत मुश्किल नहीं है। हालाँकि, बस एक और को अस्वीकार करना कठिन है। आपके द्वारा किए जाने वाले सभी अतिरिक्त कार्यों को जोड़ें, जो कुछ भी आवश्यक है उससे ऊपर और उससे अधिक। यहाँ एक व्यक्ति की सूची की शुरुआत है। कोच ए वाई बास्केटबॉल टीम कार्यस्थल की अपेक्षाओं की समिति की अध्यक्षता करें। कार्यालय समन्वय संयुक्त मार्ग विभाग में धन उगाहने चर्च परिषद के लिए रिकॉर्डिंग सचिव के रूप में कार्य करें और आगे भी।
आपको उन नौकरियों में भी शामिल होने की ज़रूरत है जो आपने सही तरीके से किसी और से संबंधित है, कोई सामान्य अन्य व्यक्ति नहीं जो समिति के अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण कर सकते हैं यदि आप पद छोड़ देते हैं। लेकिन विशिष्ट व्यक्ति जिसका काम आपने किया है, यह गणना आपको अगले वर्ष देने में समायोजन करने, उस स्तर को ऊपर या नीचे लाने में सक्षम बनाती है जहां आपको लगता है कि यह होना चाहिए और आपकी स्थानांतरण जागरूकता और प्राथमिकताओं के अनुसार धन का पुनर्वितरण करना। गोल्फ खेलना सीखें। काम पर आगे बढ़ने में मेरी मदद करने के लिए नए कौशल सीखें, अधिक नींद लें, मास्टर संवादी स्पेनिश एमबीए कमाएँ, लोगों को महीने में कम से कम दो बार रात के खाने के लिए ले जाएँ। शायद आप वास्तव में स्पेनिश सीखना नहीं चाहते हैं, आप बस चाहते हैं कि आप स्पेनिश बोलना जानते हों। पहले पास थ्रू पर आनंद के पैमाने पर प्रत्येक के लिए एक से दस तक की संख्या निर्दिष्ट करें। दस अत्यधिक आनंददायक और एक शुद्ध कठिन परिश्रम है। फिर फिर से देखें। महत्व के पैमाने पर एक से दस तक की संख्या निर्दिष्ट करते हुए। दस मानव जाति के अस्तित्व के लिए महत्वपूर्ण। ठीक है, शायद उतना महत्वपूर्ण नहीं है। एक कोई भी वास्तव में परवाह नहीं करता है। गतिविधियों की हमारी काल्पनिक सूची इस तरह दिख सकती है। गतिविधि का आनंद लें। इम्पोर्टेंसी कोच ए वाई बास्केटबॉल टीम नौ सात कार्यालय में कार्यस्थल अपेक्षा समिति की अध्यक्षता करें। दो चार विभाग में संयुक्त मार्ग से धन उगाहने का समन्वय करें। एक आठ चर्च परिषद के लिए रिकॉर्डिंग सचिव के रूप में कार्य करें। पाँच पाँच बस संख्याओं को देखते हुए ऐसा लगता है कि हमने खुद को यहाँ एक बास्केटबॉल कोच मिल गया है। यहाँ कुछ उदाहरण दिए गए हैं। नई गतिविधि, पुरानी गतिविधि, ट्रेडमिल पर व्यायाम हर सुबह 45 मिनट, 45 मिनट की नींद। पड़ोस की रिसाइकलिंग समिति के अध्यक्ष मेरे साथ खेलें। उन शनिवार की सुबह के बच्चे एक पुस्तक चर्चा समूह में शामिल हों। दो घंटे की बैठक टेलीविज़न देखें। तीन घंटे हर महीने। किताब पढ़ने के लिए दस घंटे सप्ताह। पहला ट्रेड ऑफ, नींद के लिए व्यायाम। एक अच्छा सौदा नहीं हो सकता है, हालांकि यह है जिसे हम में से बहुतों ने खुशी खुशी बनाया है। लेकिन आप डिफ़ॉल्ट रूप से उनके साथ कम समय बिताना चुन सकते हैं, यह महसूस किए बिना कि आप ऐसा कर रहे हैं। जब आप अपने पड़ोस के रिसाइकलिंग सीजर होने के सामाजिक रूप से योग्य काम करते हैं।
स्वचालित हाँ से सावधान रहें। हो सकता है कि आप अपने समय की कमी में फंस गए हों क्योंकि आपके पास नहीं कहने में बहुत कठिन समय है, लेकिन आपने कड़वे अनुभव से सीखा है कि किसी चीज़ को अभी ठुकराने की तुलना में बाद में उससे बाहर निकलना बहुत कठिन है। लेकिन हम मेमो, पत्र, कार्य आदेश, प्रस्तुतियाँ, निर्देश, उपकरण आदेश, नौकरी मूल्यांकन, नौकरी के लिए प्रतिक्रियाएँ लिखते हैं। मूल्यांकन, रिज्यूमे, अनुबंध और शब्दों को तार्किक क्रम में इकट्ठा करने के कई अन्य प्रयास ताकि वे पाठक के लिए समझ में आ सके हम जिस अर्थ का इरादा रखते हैं। एक उड़ान शुरू करें। औपचारिक रूपरेखा समय की बर्बादी है जब तक कि रूपरेखा दस्तावेज़ का हिस्सा बनने जा रही है, या यदि आप इस तरह से सबसे अच्छा सोचते हैं, यह एक कुशल उपयोगकर्ता के हाथों में एक विचार मंथन सत्र के दौरान लोगों के समूह के विचारों को पकड़ने के लिए भी सहायक है और उन विचारों को दूसरों के साथ साझा करने के लिए आपको वापस जाने और संपादित करने की आवश्यकता होगी, निश्चित रूप से। लेकिन एक मोटे, बहुत मोटे मसौदे को कुंजी करने और फिर इसे संपादित करने में लगने वाला समय कम होगा, संभवतः बहुत कम, आपके पास जितना होगा अपने रास्ते को आगे बढ़ाते हुए। अत्याचारी शब्द से शब्द, जैसे ही आप जाते हैं पूर्णता बनाने की कोशिश कर रहे हैं जब आप अपने द्वारा लिखे गए अगले दो टुकड़ों को संपादित करते हैं, तो आप जिस प्रकार की गलतियाँ करते हैं उसे नोट करते हुए कागज का एक पैड अपने पास रखकर एक को दोहराएँ। ईमेल माध्यम द्वारा सक्षम गति की आवश्यकता हमें प्रोत्साहित करती है किसी संदेश के प्रभाव पर विचार किए बिना लिखने के लिए, प्राप्तकर्ता पर, प्रतिलिपि प्राप्त करने वाले अन्य लोगों पर, या आपके लिए अज्ञात अन्य लोगों पर जिन्हें अभी या बाद में कॉपी किया जा सकता है। दस तरीके फिर से लिखने, नियंत्रण और एलिमिनेट पेपर एक एक निरंतर साथी को अपनाएँ। हर समय अपने साथ एक नोटबुक या योजनाकार रखें अपने अटैच केस में, अपने डेस्क दराज में, अपने कोट जेब या पर्स में, अपनी रात की मेज पर। लेकिन जब तक आप जानते हैं कि सब कुछ कहाँ है और आप अपना रख सकते हैं, आप जो नहीं चाहते हैं उस पर हाथ डालें। आप अच्छे आकार में हैं। तीन। इसे एक बार स्पर्श करें। आप कितनी बार एक ही कागज के टुकड़े को उठाते हैं?
उस पर नज़र डालते हैं, चिल्लाते हैं और उसे वापस डेस्क पर उछालते हैं। यह वादा करते हुए कि आप बाद में इससे निपटेंगे। आपकी पसंद है। रूट करें। इसे किसी और को दें जिसके पास यह होना चाहिए। जवाब दें, फिर इसे फ़ाइल करें। पढ़ें, फिर इसे फ़ाइल करें। रिसाइकल, जैसा कि इसे रिसाइकल बिन में फेंक दें। एक सौ पैंतीस चार। व्यायाम अच्छा सॉर्ट्समैनशिप आपके पास होना चाहिए। आपके डेस्क पर तीन लेबल वाली स्टैकिंग ट्रे। एन। यह ट्रे मेल और मेमो के लिए है जब वे पहली बार आते हैं। सभी एक त्वरित प्रतिक्रिया बनाएँ। एक व्यक्तिगत चिपचिपा नोट मूल पत्र या ज्ञापन के नीचे लिखा एक नोट एक संक्षिप्त नोट के लिए व्यापार। लेटरहेड की एक आधा शीट एक फ़ोन कॉल या ईमेल यदि उपयुक्त और अधिक कुशल हो तो क्या आप कठोर हो रहे हैं? संवाददाता का अपना पेपर उसे वापस भेजकर शेड्यूल एक दिन में एक बार या सप्ताह या महीने कागज़ की मात्रा के आधार पर एक छोटा फाइलिंग सत्र निर्धारित करें। उस समय के लिए जब आप अपने मानसिक चरम पर नहीं होते हैं। उस समय के बारे में जब आप प्रत्येक दिन स्कूल, आप प्रतीक्षा करना शुरू कर देंगे और अवकाश की कामना करेंगे। और फिर दोपहर का भोजन, और फिर तीन बजे बजे का जादुई समय, घर जाने का समय, हम कॉफ़ी के लिए प्रतीक्षा करते हैं। बस के आने की प्रतीक्षा करें। प्रतीक्षा करें किसी को कॉपी मशीन को अंजाम करने के लिए। क्लाइंट के लिए हमारे वॉइस मेल संदेश का जवाब देने के लिए प्रतीक्षा करें। हमारे लंच की तारीख की प्रतीक्षा करें। ट्रैफ़िक में प्रतीक्षा करें। डॉक्टर के कार्यालय या क्विक ल्यूब पर प्रतीक्षा करें, जो कभी भी काफ़ी जल्दी नहीं हो सकती। इन समयों में समय धीरे धीरे बीतता है। इसलिए नहीं कि हम क्रिसमस के पेड़ के नीचे अच्छे आश्चर्य की खुशी की उम्मीद कर रहे हैं, बल्कि इसलिए कि हम अपने कार्यक्रम से विस्थापित हो गए हैं और वास्तव में कहीं और कुछ अलग करना चाहिए। आप अपने प्लम्बर को बहुत खर्च नहीं कर सकते हैं स्थिति अंक। लेकिन आप उसके लिए अनिश्चित काल तक प्रतीक्षा करेंगे क्योंकि आप लीक पानी के पाइप के नीचे एक खाली बाल्टी को एक पूर्ण बाल्टी के लिए स्वैप करते रहते हैं। सबसे पहले, यदि आपने प्रतीक्षा के लिए पर्याप्त समय नहीं दिया है, तो प्रतीक्षा आपके शेड्यूल को नष्ट कर देगी और आपको अन्य नियुक्तियों के लिए देर से आने और आवश्यक कार्यों को पूरा करने में विफल होने का कारण बनता है। डॉट। जब तक आप घर नहीं पहुँच जाते हैं और अंत में अपने जूते उतार कर अपने पैर ऊपर रख लेते हैं, या जब तक बच्चों को खाना खिलाया जाता है और नहलाया जाता है और बिस्तर पर नहीं रखा जाता है।
या सप्ताहांत तक, या छुट्टी तक, या सेवानिवृत्ति तक, या आपने वास्तव में नौकरी करने के लिए प्रतिबद्ध नहीं किया है यदि आप उपन्यासकारों के लिए एक कार्यशाला में भाग लेते हैं और उनसे पूछते हैं कि वे एक उपन्यास क्यों लिखना चाहते हैं। एक ऐसी परियोजना जो समय, ऊर्जा और भावना की एक बड़ी प्रतिबद्धता की मांग करती है। अधिकांश उत्तर तीन श्रेणियों में से एक में आते हैं। कारणों का दूसरा सेट मूल रूप से संचार और कहानी कहने की धारणा के इर्द गिर्द घूमता है। मेरे पास कहने के लिए कुछ है, और एक उपन्यास इसे कहने का सबसे अच्छा तरीका लगता है, या मेरे पास एक कहानी है जो मैं चाहता हूँ या बताना चाहता हूँ। कुछ लोग यह भी कहते हैं कि कहानी उनका उपयोग खुद को बताने के लिए कर रही है। 134 ने कहा कि मैं एक अच्छा उपन्यासकार बनाऊँगा। कोई कह सकता है, या मेरे पुस्तक समूह के लोग सोचते हैं कि मेरी जीवन कहानी प्रेरणादायक होगी। यह मानते हुए कि वे शर्मीले नहीं हैं, उनका वास्तव में मतलब यह नहीं है कि मुझे लगता है कि मैं एक महान उपन्यासकार बनूँगा, या मुझे लगता है कि मेरी जीवन कहानी प्रेरणादायक होगी। इस तरह के तर्क सीमाओं के लिए एक उपयुक्त प्रतिक्रिया माँ की पुरानी नसीहत, अगर कोई आपको चट्टान से कूदने के लिए कहे तो क्या आप ऐसा करेंगे? यहाँ कुंजी प्रेरणा का स्रोत है, लेकिन जितना अधिक प्रेरणा अंग्रेजी शिक्षक या book क्लब या साथी या बॉस या किसी अन्य बाहरी स्रोत से आती है, उतनी ही कम संभावना है कि हम इसे कर सकें। भले ही आप देख सके काम करने के लिए एक लाभ, आप अभी भी यह तय कर सकते हैं कि समय और ऊर्जा की लागत और अन्य चीजें जो आप नहीं कर रहे हैं, लाभ से अधिक हैं। हम में से अधिकांश के लिए नहीं होगा से निपटना बहुत आसान है की तुलना में नहीं कर सकता। यदि आप कोशिश नहीं करते हैं तो आपको इस संभावना का सामना करने की जरूरत नहीं है कि आप इसे नहीं कर सकते। सफलता का डर दूसरी ओर, यदि आप पाठ्यक्रम पास करते हैं तो लोग आपसे इसे फिर से करने की उम्मीद करेंगे, या बाहर जाने के लिए और नौकरी पाने के लिए, या जो आपने सीखा है उसे लागू करने के लिए। इस परिभाषा के माध्यम से पहली बार नकारात्मक हो सकता है। अगर मैं बारिश के नाले को साफ नहीं करता तो मुझे बगीचे में बाढ़ आ जाएगी। पहली बार तेज बारिश हुई है। सकारात्मक प्रेरणाएँ अधिक मजबूत होती हैं। मैं अंत में इसके बारे में चिंता करना बंद कर दूंगा। मैं धूप में कुछ अच्छा व्यायाम करूंगा।
मैं काम करते हुए संगीत सुन सकता हूँ। क्या ये विचार कार्य को सूची में ऊपर ले जाने के लिए पर्याप्त हैं? कारण चार, आप कार्य करने के लिए पर्याप्त नहीं जानते हैं जब एक लेखक को लेखक का खंड मिलता है। तो यह अक्सर अवचेतन मन का यह सुझाव देने का सहायक तरीका होता है कि वो वास्तव में नहीं जानता कि वो किस बारे में बात कर रहा है। जानकारी इकट्ठा करने की वैध आवश्यकता और एक स्टॉलिंग तंत्र जिससे किताब पढ़ना या हार्डवेयर स्टोर पर लड़के से बात करना नौकरी का सामना करने से रोकने का एक तरीका है। आप टेलीफोन या अन्य लोगों की बातचीत से विचलित हो सकते हैं, या आप अपने डेस्क दराज को पुनर्व्यवस्थित करने या रेस्टरूम या कॉपी रूम में बहुत सी अनावश्यक यात्राएँ करने जैसे नासमझ कार्यों को करने में समय व्यतीत कर सकते हैं। कई बार आपको ऑल नाइटर खींचने की आवश्यकता होगी, लेकिन नियमित रात प्राप्त करने का प्रयास करना नियमित रूप से सोने से आपको जागने के घंटों के दौरान और अधिक प्रभावी बना दिया जाएगा। पुरस्कार अतिरिक्त पाँच मिनट के ब्रेक टाइम से अधिक नहीं हो सकते हैं, लेकिन वे उन व्यवहारों का समर्थन करते हैं जिन्हें आप अपनाने की कोशिश कर रहे हैं। और यहाँ तक कि मामूली बोनस भी सकारात्मक और मूल्यवान होंगे सुदृढ़ीकरण के दौरान। यदि आप किसी विशेष वर्ग के साथ अध्ययन कौशल या किसी अन्य समस्या से परेशान हैं, तो समस्या के नियंत्रण से बाहर होने से पहले जितनी जल्दी हो सके सहायता प्राप्त करें। हर कोई जो विनिर्देश के निर्माण में शामिल था या जो विनिर्देश का उपयोग करेगा, यह जानता है, लेकिन अपनी पसंद की त्रुटियों के लिए लड़ते हुए अपनी कुछ अशुद्धियों को कड़वा अंत तक स्वीकार करेगा। सरल परियोजनाओं के लिए केवल कुछ सरल कदम हो सकते हैं। बड़ी परियोजनाओं के लिए चरणों को कई बार तोड़ने की आवश्यकता हो सकती है और लिंकिंग जटिल हो सकती है। यदि हम इस पर विचार करना बंद कर दें कि शोध करने में कितना समय लगेगा, तो हमें इस बात का बेहतर अंदाजा होगा कि यह कितना समय लगेगा रिपोर्ट तैयार करने के लिए ले लो। इसके लिए अक्सर एक वैश्विक दृष्टिकोण की आवश्यकता होती है। प्रबंधक को टीम के सदस्यों पर बाहरी मांगों के बारे में पता होना चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण बात, व्यक्तिगत ताकत का लाभ उठाने और भविष्य की परियोजनाओं के लिए टीम के भीतर कौशल बनाने के लिए।
यदि आप अपने व्यक्तिगत कौशल के साथ काम कर रहे हैं तो आपको यथार्थवादी होना चाहिए अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए अपनी ताकत का लाभ उठाने और अपनी कमजोरियों को समायोजित करने के तरीके को समझना। यदि आपके पास वर्तमान परियोजनाओं का अनुमान लगाने में उपयोग करने के लिए पिछली परियोजनाओं के परिणाम नहीं हैं, तो आप समय की आवश्यकताओं का अनुमान लगाने की कोशिश कर रहे हैं यथासंभव सटीक, सर्वोत्तम नियोजित परियोजना में समस्याएँ होने के लिए जाना जाता है। इसलिए कुछ सुस्त में निर्माण करना बुद्धिमानी है ताकि यह आपके शेड्यूल को पानी से बाहर न उड़ाए। यह स्पष्ट होना चाहिए कि अपेक्षाओं और प्रक्रियाओं की बेहतर समझ, अधिक से अधिक सहयोग और संचार, परिणाम के लिए अतिरिक्त प्रतिबद्धता, संसाधनों की अधिक उपयोगिता और निश्चित रूप से बेहतर समय प्रबंधन, बेहतर परियोजना प्रबंधन और बेहतर परिणाम का संकेत। ये कार्यक्रम च या उदाहरण बैठकों और नियुक्तियों के साथ साथ एक टू do सूची का कैलेंडर बनाए रखें। समूह संपर्क सूचियाँ रखें, ईमेल प्रबंधित करें, नोट्स बनाएँ और फ़ाइल करें और परियोजनाओं को प्रबंधित करने में सहायता करें। सॉफ्टवेयर निश्चित उत्पादकता लाभ प्रदान कर सकता है। यदि स्थापना और कॉन्फ़िगरेशन चरणों को ठीक से प्रबंधित किया जाता है, प्रारंभिक डेटा प्रविष्टि में अधिक समय नहीं लगता है, डेटा का अद्यतन और रखरखाव सुविधाजनक है, नए उपयोगकर्ताओं के लिए सीखने की अवस्था अत्यधिक खड़ी नहीं है, सॉफ्टवेयर स्थिर और उपलब्ध है, क्रैश कम ही होते हैं, उपयोगकर्ता आउटपुट को मूल्यवान मानते हैं, उपलब्ध सभी सॉफ्टवेयर पैकेजों का पूरा विवरण इस पुस्तक के दायरे से बाहर है। माइंड मैपिंग सॉफ्टवेयर के लिए पीसी आधारित बाजार और उद्यम बाजार का अधिक का प्रतिशत, जो उपयोगकर्ता को सूचनाओं को पकड़ने, व्यवस्थित करने और साझा करने की अनुमति देता है। विचारों को व्यवस्थित करने का एक साधन। आप एक विषय के साथ शुरू करते हैं और शाखाओं को जोड़ते हैं, आप अपना विचार रखते हैं। फास्ट ट्रैक परियोजना प्रबंधन सॉफ्टवेयर के साथ इसका एकीकरण उन विचारों को परियोजना प्रबंधन ढांचे में शामिल करने की अनुमति देता है। चरणों को सीखने का समय नहीं मिला। आइए उन चरणों में से कुछ को हटाकर कुछ समय खाली करें जो आपको कहीं नहीं मिल रहे हैं। यदि आप खुद को कागजी कार्रवाई के लिए पूरा करने, दाखिल करने, छांटने, खोजने या खोजने की कोशिश में लगे हुए हैं, जो इसके अलावा किसी उद्देश्य की पूर्ति नहीं करता है, किसी और के लिए काम प्रदान करना, तो शायद आपको एक विकल्प की तलाश करनी चाहिए। यदि आप प्रक्रियाओं का पालन करते हैं और ऐसे फॉर्म भरते हैं जो एक मुर्दाघर में भेजे जाने के लिए नियत होते हैं।
जहाँ वे फिर कभी दिन की रोशनी नहीं देख पाएँगे। तो आपका दायित्व है कि आप इसे बदलने का प्रयास करें प्रक्रियाएँ जो आपका समय बर्बाद कर रही हैं। अनावश्यक कार्य के दौर और रूप। व्यस्त कार्य और कार्य पर काम करना बहुत सारे कार्यालय सेटिंग्स में बॉस अधीनस्थों के लिए व्यस्त काम बनाते हैं बजाय इसके कि उन्हें उनके लिए कुछ वास्तविक पता लगाने की संभावना का सामना करना पड़े या उन्हें कंप्यूटर सॉलिटेयर खेलते हुए देखने के लिए। वेबकास्टिंग निश्चित रूप से आपको व्यस्त रखता है। आप निस्संदेह कुछ सीख रहे हैं। हालाँकि कार्यस्थल पर इसका अनुप्रयोग कठिन हो सकता है। और एक बार जब आप अपना रास्ता खोजना सीख जाते हैं तो आपके पास एक अद्भुत समय होना शुरू हो जाता है। यह सूची दुर्भाग्य से नहीं है। शामिल करें। मैं नहीं चाहता, या मुझे पसंद नहीं है, या यहाँ तक कि यह मेरे नौकरी विवरण में नहीं है। हालाँकि यह बिंदु शायद आपके पर्यवेक्षक के साथ भविष्य की योजना चर्चा का विषय बन जाना चाहिए। Delegating, swapping and letting go. एक बार जब आप यह निर्धारित कर लेते हैं कि किसी अन्य व्यक्ति को वो कार्य करना चाहिए जिसे आप अभी कर रहे हैं, तो आपके पास इसे करने के लिए किसी और से प्राप्त करने के लिए तीन विकल्प हैं। कुछ लोगों के पास उनके लिए अपना मेल खोलने और सॉर्ट करने के लिए अन्य लोग होते हैं। भी और कॉफ़ी बनाएँ और उन सभी बेवकूफ़ रूपों और बहुत से अन्य कम ग्लैमरस कार्यों को भरें। ये अधीनस्थ में विश्वास की कमी से हो सकता है। निश्चित रूप से कई कारणों से एक बुरी स्थिति, लेकिन जाने देने में असमर्थता का किसी और से कोई लेना देना नहीं है। जैसा कि आप योजना बनाते हैं और अपने कार्य प्रवाह को निर्देशित करते हैं, केवल दो श्रेणियों के बजाय तीन का उपयोग करने के विचार के लिए अभ्यस्त हो जाएँ। इसे अभी करें, इसे बाद में करें और इसे कभी न करें। इसे कभी न करें का निर्णय करना बिल्कुल भी ऐसा नहीं है जैसा कि इसे नहीं करना है। यदि आप इसे वापस ढेर पर फेंकते हैं और इसे अपने दिमाग के पीछे धकेलते हैं, तो यह आपके शारीरिक और मानसिक स्थान को अव्यवस्थित करता रहेगा और इसे फिर से निपटने की आवश्यकता होगी, क्योंकि हम इतनी आसानी से संपादित कर सकते हैं, क्योंकि हम हमेशा अधिक जानकारी के लिए सर्फ कर सकते हैं, क्योंकि हम एक बटन के धक्का पर डेटा का एक और सेट चला सकते हैं।
हम अपनी गुणवत्ता अपेक्षाओं को तब तक बढ़ा सकते हैं जब तक हम नहीं पहुँच जाते पूर्णतावाद के इस तरह के उदात्त और पूरी तरह से हास्यास्पद शिखर त्रुटि के लिए शून्य सहनशीलता के रूप में। हम उस भयानक समय बर्बाद करने वाले बाथरूम के टूटने पर भी प्रतिबंध लगा सकते हैं। यह जीवन की छोटी विडंबनाओं में से एक है। जब तक आप इतने बूढ़े हो जाते हैं कि आप जितनी देर तक रहना चाहते हैं, तब तक आप देर तक रहने के लिए बहुत थक चुके होते हैं। लेकिन जब से थॉमस अल्वा एडिसन ने आखिरकार एक ऐसा फिलामेंट पाया, जो बिना जले चमकने के लिए पर्याप्त गर्म हो, हम कृत्रिम प्रकाश के साथ खुद को जगाए रखते हुए सूर्य के चक्र को टालने में सक्षम हो गए हैं। पाचन के एक सौ चौरानवे पावर ब्रेकफास्ट के साथ और वर्किंग लंच और बिज़नेस डिनर। यदि हम गलत समय पर थक जाते हैं, जैसे कि दोपहर के कर्मचारियों की बैठक के मध्य में, हम आराम की अपनी आवश्यकता को पछाड़ते हुए कैफीन या चीनी या दोनों के साथ थकान से लड़ते हैं। हम में से अधिकांश ने एक दैनिक चक्र विकसित किया है, जिसमें एक लंबा ब्लॉक शामिल है छह से नौ घंटे की नींद और दो या तीन भोजन का समय। रात के खाने में सबसे बड़ा आना। कभी कभी ये चार स्रोत सहमत होते हैं। आप सेब से प्यार करते हैं। विज्ञान कहता है कि सेब आपके लिए अच्छे हैं और लोक कथाएँ सिखाती हैं। एक सेब एक दिन रखता है डॉक्टर दूर और कीटनाशकों के डर से अलग। समाज सेब खाने की स्वीकृति देता है। मैंने इस लत को किसी ऐसे व्यक्ति द्वारा वर्णित सुना है जो हेरोइन पर शारीरिक निर्भरता से अधिक शक्तिशाली और तोड़ने के लिए कठिन जानता है, लोगों को रखने के लिए। पर्याप्त शक्तिशाली वातस्फीति विकसित होने के बाद भी धूम्रपान करना या कैंसर के लिए एक फेफड़े को खोना। तब महिलाओं ने समानता प्राप्त की। आप एक लंबा सफ़र तय कर चुके हैं। बेबी, जब सेकंड हैंड या निष्क्रिय धुएँ के खिलाफ चिकित्सा साक्ष्य व्यापक और प्रेरक बनने लगे तो कई नगर पालिकाओं ने रेस्तरां और सार्वजनिक कार्यालयों में धूम्रपान पर प्रतिबंध लगा दिया और बच्चों को सिगरेट की बिक्री को रोकने के लिए कानूनी प्रयास तेज किए गए। एक सौ अट्ठानवे लेकिन धूम्रपान के लिए शरीर की प्रारंभिक प्रतिक्रिया और धूम्रपान और स्वास्थ्य पर सबूतों की एक निष्पक्ष समीक्षा का संयोजन हमें बता सकता है कि हमारे लिए क्या सही है, भले ही हम हमेशा ऐसा न करें, यह जानने में कठिनाइयों को देखते हुए कि सही क्या है और हमारी प्राकृतिक लय हमें क्या बताती है और सामाजिक रूप से लागू पैटर्न क्या निर्देश देते हैं के बीच अपरिहार्य संघर्ष को देखते हुए। आप अभी भी अपने जीवन पैटर्न को बदलने में सक्षम हो सकते हैं ताकि आप अधिक सामंजस्य में रह सकें। आपका आंतरिक संगीत, यहाँ कुछ संभावनाएँ दी गई हैं। हमने आर ई एम तेज़ी से आँखों की गति के लिए नामक एक घटना के बारे में भी नहीं सीखा। नींद की वो अवस्था जिसके दौरान सपने आते हैं। लगभग तीस साल पहले तक एक खोज जो प्राप्त हुई। वैसे से अवलोकन, लेकिन यहाँ भी निष्कर्ष अस्पष्ट हैं, क्योंकि कुछ ऐसी ही बुरी चीज़ें होती हैं यदि आप लोगों को सोने देते हैं लेकिन उन्हें उनके सपनों से वंचित करते हैं। क्रूरता का एक और कारनामा जो स्लीपरों को हर बार आरईएम चक्र में फिसलने पर उत्तेजित करता है लेकिन अनुमति देता है, अन्यथा उनकी सामान्य नींद पाने के लिए। थॉमस एडिसन को अक्सर एक अत्यधिक रचनात्मक और उत्पादक व्यक्ति के उदाहरण के रूप में उद्धृत किया जाता है, जो रात में तीन या चार घंटे की नींद पर संपन्न होता है। हालाँकि संशोधनवादी जीवनीकारों ने सुझाव दिया है कि एडिसन ने बहुत सारी झपकी ली, और कुछ ने यह भी सुझाव दिया कि उनकी कथित रात की आदतें लोकगीत हैं। लोगों के पास बहुत अलग प्राकृतिक चक्र होते हैं। कुछ देर रात में अधिक सतर्क होते हैं और गहरे से बाहर निकलने का प्रयास करने में एक भयानक समय होता है। सो जाओ जो एन हाई हाई अलार्म घड़ी सुबह फट जाती है। दूसरे दावा करते हैं कि वे आपको स्पष्ट सपने देखने की तकनीक सिखाने में सक्षम हैं। स्वप्न की स्थिति के बारे में जागरूक जागरूकता और प्लॉट लाइन को बदलने की क्षमता और चीज़ें जो रात में गलत हो जाती हैं। एक अनिद्रा अब तक का सबसे प्रसिद्ध और सामान्य विकार है जो आपको नींद लेने से रोकता है। वास्तव में हम में से अधिकांश कभी न कभी इससे पीड़ित होंगे। दो शून्य छह जैसा कि नाम से पता चलता है, नींद की शुरुआत अनिद्रा में सोने में कठिनाई होती है, जबकि टर्मिनल अनिद्रा, जो इससे भी बदतर लगती है, बहुत जल्दी जागने और वापस सोने में असमर्थ होने में प्रकट होती है। हम में से अधिकांश नहीं करते हैं। रीढ़ की हड्डी के शीर्ष पर एक छोटा सा स्विच जो हमें हमारे सपनों को पूरा करने से रोकता है, के कारण रात के दौरान हिलना और शुरू करना और अन्यथा इधर-उधर घूमना। 208 एक अच्छी रात की नींद लेने के लिए छह कदम। यदि आप नींद के रूप में नींद का सामना करते हैं, शुरुआत या टर्मिनल अनिद्रा या दोनों, आप इनमें से एक या अधिक उपायों के साथ खुद का इलाज करने में सक्षम हो सकते हैं। पोषण विशेषज्ञ सलाह देते हैं कि हम सुबह में बड़ा भोजन खाकर पोषक तत्वों को सबसे अधिक कुशलता से संसाधित और उपयोग करेंगे।
दिन के दौरान बंद टेपिंग और दो या तीन बड़े भोजन के बजाय कई छोटे भोजन खाने से। यदि आप कार्य सप्ताह के दौरान एक कार्यक्रम का पालन करते हैं, लेकिन सप्ताह के अंत के लिए इसे बहुत अधिक छोड़ देते हैं तो आपको रविवार की रात सोने में परेशानी हो सकती है और इससे भी अधिक सोमवार की सुबह अपने आप को बिस्तर से बाहर खींचने में परेशानी। इसके बारे में चिंता मत करो, जागते हुए झूठ बोलने से बुरा कुछ नहीं है कि यह कितना भयानक है कि आप सो नहीं रहे हैं। आपको उस नींद की कितनी आवश्यकता है। कल आपको कितना बुरा लगेगा यदि आप नींद न लें। यदि आप चिंतित हैं कि नींद की पुरानी कमी आपको दक्षता और सतर्कता से वंचित कर रही है, आपके रिश्तों को चोट पहुँचा रही है, शायद आपके दीर्घकालिक कल्याण को भी खतरे में डाल रही है, तो पहले 211 का स्पष्ट विचार प्राप्त करें कि कितना और जब आप वास्तव में अभी सो रहे हों। अब आप एक नींद विकार विशेषज्ञ के साथ बातचीत के लिए तैयार हैं, जो आपके लिए कुछ तत्काल सुझाव दे सकता है या आपकी नींद की गहन निगरानी के लिए क्लिनिक में रात भर ठहरने का सुझाव दे सकता है। आप जानते हैं कि आप बहुत तनाव में हैं। परीक्षण जारी रहा। यदि आप बैठकर धावक की ऊंचाई प्राप्त कर सकते हैं। सूरज बहुत तेज है। आप एस्प्रेसो का इवड्रिप समाधान स्थापित करने की संभावना तलाशना शुरू करते हैं। आप मानते हैं कि यदि आप पर्याप्त रूप से सोचते हैं तो आप उड़ सकते हैं। एंटासिड गोलियाँ आपके पोषण का एकमात्र स्रोत बन जाती हैं। आप अपने आप से बात करना शुरू करते हैं, फिर विषय के बारे में असहमत होते हैं, इसके बारे में एक बुरा विवाद में पड़ जाते हैं, हार जाते हैं और रात के आराम के लिए अपने आप से बात करने से इनकार करते हैं। आप अपना समय बर्बाद करने में कोई हास्य नहीं पाते हैं। आप जानते हैं कि आप बहुत तनावग्रस्त हैं। यदि सूचियाँ किसी अन्य इंसान के साथ एक रिश्ते में प्रवेश करें, एक से बाहर निकलें या एक साथ एक रिश्ते से बचें, आप अपने आप को बढ़ते तनाव के लिए खोलते हैं, चाहे आप कुछ भी करें या न करें। कुछ रोजमर्रा की चीजों की सूची बनाएँ जो लोग करते हैं आपको परेशान करने के लिए कुछ करें, जैसे ट्रैफिक में आपको काटना, पार्किंग में उनकी कार की एस्ट्रे खाली करना, बाजार में लाइन में लगना, बारह आइटम या कम लाइन में बारह से अधिक आइटम खरीदने की कोशिश करना।
ज़ोर से बात करना मूवी के दौरान, अपने मुँह खोलकर चबाना, और आगे और आगे। 220 स्ट्रेस होता है तनाव में एक और अंतर्दृष्टि लेने के लिए एक और तनाव पैमाने में उतरता है। वित्तीय स्थिति में बदलाव। इकसठ। जीवन साथी काम शुरू करता है या समाप्त करता है। अट्ठावन। का परिवर्तन काम की लाइन। इक्यावन। निवास में परिवर्तन। सैंतालीस। जीवन साथी के साथ बहस की संख्या में बदलाव। छियालीस। खाने की आदतों में बदलाव। उनतीस। सोने की आदतों में बदलाव। सत्ताईस। मनोरंजन में बदलाव। छब्बीस। अपनी नौकरी खोना या अपने से बेदखल होना अपार्टमेंट। आपका लक्ष्य जितना संभव हो सके स्ट्रेस में रहना चाहिए और उन अपरिहार्य समय के दौरान विशेष रूप से अपनी अच्छी देखभाल करना चाहिए जब आपको अपनी सुरक्षित तनाव सीमा से अधिक होना चाहिए। हमारी लड़ाई में शामिल हैं। आप कम काम के साथ अधिक कर सकते हैं होशियार। कठिन नहीं, एक दुबला कार्यबल एक अधिक कुशल कार्यबल है। इस प्रकार शब्द डाउनसाइजिंग और राइट साइजिंग आप इन ब्रोमाइड्स को हमारे समय के महान झूठ की सूची में डाल सकते हैं। चेक मेल में है के साथ। मैं अभी भी सुबह आपका सम्मान करूँगा और मैं कुछ भी नहीं बेच रहा हूँ। आपको तनाव कम करने के लिए तनाव उठाना होगा। तनाव युद्धों से अपनी रणनीतिक वापसी शुरू करने से पहले। तनाव पैमाने पर एक अंतिम यात्रा, जहाँ बॉस के साथ परेशानी 45 और ससुराल वालों के साथ परेशानी 43 के बीच हम पाते हैं। व्यक्तिगत आदतों का संशोधन चौवालीस। जब विटकिन, होम्स और राहे जैसे लोग विभिन्न तनावों को अंक देते हैं तो वे औसत व्यक्ति में प्रतिक्रिया की सबसे अच्छी भविष्यवाणी कर रहे हैं। वो अजीब व्यक्ति जो सालाना बत्तीस हजार नौ सौ चौदह डॉलर कमाता है, उसके पास एक है सात आठ दो बच्चे और वास्तव में मौजूद नहीं है। जब चलना कठिन हो जाता है, ड्वाइट आइजनहावर ने एक बार हमें आश्वासन दिया था। कठिन हो जाना, इसका मतलब यह हो सकता है। हालाँकि मुझे यकीन है कि एके ने इस व्याख्या का इरादा नहीं किया था कि अगर चलना असहनीय हो जाता है तो आपको मैदान में फिर से प्रवेश करने से पहले एक ब्रेक के लिए पिछले दरवाजे से बाहर जाना पड़ सकता है। हम एक मौलिक कमी भी दिखाते हैं दूसरों के लिए सम्मान यदि हम किसी मित्र के साथ फोन पर टाइप करते रहते हैं या अखबार के पीछे छिप जाते हैं जब कोई प्रिय व्यक्ति हमसे बात करने की कोशिश कर रहा होता है। एक निर्णय आपको करना चाहिए। एक बड़ा, क्या मुझे नियमित की सुरक्षा के साथ रहना चाहिए, तनख्वाह दें या अपना खुद का व्यवसाय शुरू करें?
उद्धरण चिन्ह, या एक छोटा, क्या मुझे फ्राइज के साथ डबल चीज़ बर्गर ऑर्डर करना चाहिए या लो कैलोरी ड्रेसिंग के साथ सलाद? उद्धरण चिन्ह। दो दशमलव दो तीन दो हालाँकि तीसरी श्रेणी में चिंताएँ बहुत अधिक होती हैं। बड़े दायरे में वे कम तात्कालिक भी होते हैं और इसलिए चिंता करने वालों की मानसिक ऊर्जा को कम लेते हैं। जैसे कि दोपहर के भोजन के लिए क्या करना है। आप सोच सकते हैं कि आप आने वाले कांग्रेस के चुनाव के बारे में चिंतित हैं या आपके पब्लिक स्कूल खेदजनक स्थिति में है। प्रशंसनीय चिंताएँ सुनिश्चित करने के लिए कब आप वास्तव में अपनी गर्दन पर एक तिल के बारे में चिंतित हैं जो अचानक आकार बदल गया और लाल हो गया। पूछो, मेरे साथ सबसे बुरा क्या हो सकता है? यदि आप उस चीज़बर्गर और फ्राइज खाते हैं तो आप लगभग एक सप्ताह के वसा के आवंटन के साथ साथ भारी संख्या में कैलोरी का उपभोग करेंगे। व्यवसाय प्रस्तुति के संबंध में आप जो कार्रवाई कर सकते हैं उनमें शामिल हैं। डेटा एकत्र करने के लिए इंटरनेट पर हिट करना, सहानुभूतिपूर्ण दर्शकों के सामने अभ्यास करना, गले में खराश पैदा करना और घर जाना, बीमार किसी को आपके लिए प्रस्तुति देने के लिए कहना। आप कुछ भी नहीं करने का फैसला कर सकते हैं क्योंकि आपको लगता है कि आप जो कुछ भी नहीं कर सकते हैं वो स्थिति में मदद करेगा या क्योंकि किसी भी कार्रवाई की लागत संभावित लाभों से अधिक हो सकती है। अब अपने आप से कहें, जो कुछ भी मैं तय करता हूँ ठीक हो जाएगा। अपने आप को अक्सर पर्याप्त बताएँ और आप इस पर विश्वास करना शुरू कर देंगे। इसलिए नहीं कि आपने खुद को ब्रेन वॉश कर लिया है, बल्कि आपका अंतर्ज्ञान कथन की सच्चाई को पहचान लेगा। आविष्कार अक्सर दृढ़ संकल्प से आता है, जैसे जब थॉमस एडिसन ने 700 से अधिक अलग अलग कोशिश की यह पता लगाने से पहले कि टंगस्टन जले बिना चमक जाएगा जब उसने विद्युत प्रवाह को इसके माध्यम से गुजरने दिया। ऐसी सफलताएँ अवचेतन मन से आती हैं, जिसे चार्ल्स हेनेल नाम के एक व्यक्ति ने आपकी ओर से काम करने वाला परोपकारी अजनबी कहा। हम सभी उन्हें प्राप्त करते हैं, लेकिन हमने खुद को उनसे दूर कर लिया होगा। वो जानता था कि समस्या कम से कम उसके कुछ सलाहकारों के अवचेतन में रहेगी, और जब सोमवार की सुबह बुद्धिशीलता शुरू हुई तो वे उसे और खुद को आश्चर्यचकित कर देंगे। अंतर्दृष्टि के साथ वे यह भी नहीं जानते थे कि उनके पास था।
लिफ्ट में अनसुनी बातचीत, दोपहर के भोजन पर की गई एक टिप्पणी, अखबार के पिछले पन्नों पर एक छोटी सी वस्तु, शाम की खबर पर एक रिपोर्ट अचानक दुनिया को लगता है आपकी मदद करने के लिए आपको जानकारी देने की साजिश हो रही है, लेकिन टोंटो को शहर में पीटने के लिए भेजने के लिए केवल इतने ही बहाने हैं और लोन रेंजर के लिए केवल इतने सारे भेष हैं। एक समय के बाद स्ट्राइकर सूखना शुरू हो गया। यह ग्रिड या मैट्रिक्स सिस्टम काम करता है क्योंकि प्रेरणा अक्सर तब होती है जब संदर्भ के एक फ्रेम से एक विचार या छवि पूरी तरह से अलग संदर्भ से एक विचार या छवि से टकराती है, कुछ नया, आश्चर्यजनक और मूल बनाती है। चरण पाँच, इससे पहले कि आपको करना पड़े रुकें यदि आप एक सत्र में समाप्त नहीं कर सकते हैं, तब तक विराम लें जब आप विचार बनाने के बीच में हों और निश्चित हों कि आप आगे कहाँ जाने वाले हैं। यदि आप रुकने तक प्रतीक्षा करते हैं या ऐसा लगता है कि सभी संभावनाओं को समाप्त कर दिया है और फिर रुकें, आप एक नकारात्मक प्रभाव डालेंगे जो डर में बढ़ सकता है और जब आप प्रोजेक्ट पर वापस आते हैं तो एक कठिन स्टार्टअप समय बना सकते हैं। हिप्पी डिप्पी 1960 के दशक से कुछ ठीक है। यह जान ले कि चार्ल्स हेनेल जैसे लोग सदी के अंत में इन तरीकों के साथ काम कर रहे थे और डोरोथिया ब्रैंडे ने शुरुआती दिनों में एक लेखक बनने वाली पुस्तक में लेखकों के लिए इसी तरह की प्रक्रिया की व्याख्या की थी। 1930 के दशक में मेरा समय महिलाओं ने इस धारणा को सार्वजनिक अभिव्यक्ति देना शुरू कर दिया कि न्यायसंगत होने के नाते एक गृहिणी ने उन्हें पूरी तरह से विकसित नहीं होने दिया या समाज में पुरुषों के साथ समान भागीदार के रूप में अपनी जगह नहीं ली। गुणवत्ता समय के बजाय हमारे पास बस कम है समय और हमारे पास वास्तव में दबाव का समय है। यदि आप ईमानदारी से मानते हैं कि आप अपने किशोर बेटे या बेटी के साथ एक सार्थक बातचीत का समय निर्धारित कर सकते हैं या कि नियुक्ति के द्वारा प्रेम प्रसंग सहजता में कुछ नहीं खोता है, तो आपने गुणवत्ता समय अवधारणा खरीदी है। यदि आप हैं उदाहरण के लिए पारिवारिक या आध्यात्मिक जीवन या स्वास्थ्य के रखरखाव पर अधिक समय नहीं देना, तो शायद ये वास्तव में आपके जीवन की सबसे महत्वपूर्ण चीजें नहीं हैं। किसी तरह आपको काम से एक मिनट निकाले बिना परिवार को अधिक समय देना चाहिए, उनमें से अधिक आप कम के साथ अधिक कर सकते हैं। बकवास। गुणवत्ता समय में विश्वास के लिए आधार। Live a value centred life. आप एक राक्षस या एक पाखंडी भी नहीं हैं? क्या आप एक नई नौकरी के लिए एक प्रस्ताव को ठुकरा देंगे जिसमें अधिक पैसे का भुगतान किया जाता है यदि उसे लगातार यात्रा की आवश्यकता होती है और इसका मतलब है कि आप पर्याप्त समय के लिए घर से दूर रहेंगे?